Hello friends, welcome to all on this channel जिसका नाम है SHRI education। हमारा आज का वीडियो है how to prepare for SSC MTS। जैसा कि हम सभी जानते हैं SSC MTS की वैकेंसी आई हुई है, तो आज के इस वीडियो में हम उसी के रिलेटेड देखेंगे कि हमें उसकी तैयारी हमें कैसी करनी है। इस वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि जो SSC MTS की जॉब है उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है चाहिए, उसकी सैलरी कितनी है, उसका पेपर किस टाइप के होते हैं और उस पेपर का syllabus क्या है और syllabus को कवर करने के लिए कौन-कौन सी बुक रेफ़र करनी है, ये सब इस वीडियो में हम देखेंगे। तो बेसिकली इसमें कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी SSC MTS के बारे में। सबसे पहले देखिए, इस जो जॉब का नाम है, जो हमारी पोस्ट का नाम है, जो वैकेंसी आई है उसका है MTS multi tasking staff. अभी वैकेंसी 8300 वैकेंसी आई है, 83 वैकेंसी, 8300 वैकेंसी आई है। अगर प्ला-, कुछ प्लानिंग के साथ आप चलें तो आसानी से ही आप कर सकते हैं। जो सैलरी की अगर बात की जाए, जो सैलरी है वो हमारी 5200 से 20,200 के बीच में रहेगी और जिसका ग्रेड पे है 1800। अगर अप्रोक्सीमेट बात करें, जो ट्रेनिंग के बाद आपकी जो सैलरी होगी वो आपकी लगभग हो जाती है twenty four hundred, twenty four thousand five hundred के अप्रोक्सीमेट आपको हैंड मिलते हैं। ये लास्ट ईयर था, ये आपका लगभग 21,321 या 350 रुपये था ये, मगर इस बार की एक्सपेक्टेशन है, शायद हमने मालूम किया तो उसमें हमें मालूम पता चला कि 24,500 से अधिक ही आपकी सैलरी होगी, इन हैंड आपको मिलेगी। अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो ये इसके लिए 10th class चाहिए और इसके इक्विवेलेंट, अगर इससे हायर है तो अच्छी बात है। एप्लीकेशन फ़ीस अगर जो आप लोग ऑनलाइन, इसको ऑनलाइन आपको अप्लाई करना पड़ेगा। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उससे आप डायरेक्ट एसएससी की वेबसाइट से आप एसएससी की वेबसाइट से आप अप्लाई कर सकते हैं। जो एप्लीकेशन फ़ीस की बात की जाए, वुमेन्स और एससी एसटी कैटेगरी और एक्स सर्विसमैन के लिए इसकी कोई भी फीस नहीं है। ऑल अदर कैंडिडेट्स के लिए, ओबीसी कैटेगरी, ओपन कैटेगरी, इन सब के लिए ये हंड्रेड रुपीज़ है इसकी एप्लीकेशन फ़ीस। 31 दिसंबर से इसका स्टार्ट हुआ है एप्लीकेशन फॉर्म भरना। इसकी जो लास्ट डेट है वो 30 जनवरी है। लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म भरने की ऑनलाइन वो 30 जनवरी है। जबकि फीस पेमेंट करना है आपको अगर ऑफलाइन वो 17 जनवरी तक करना है, ऑफलाइन के लिए 17 जनवरी। SSC MTS exam pattern की बात की जाए तो इसमें दो पेपर होते हैं, पेपर 1 और पेपर 2। पेपर 1 में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आते हैं और पेपर 2 जस्ट क्वालिफाई के लिए होता है, क्वालिफाइंग पर्पस होता है, डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन आते हैं इसमें। इसको बस क्वालिफाई आपको करना होगा, इसकी इंफॉर्मेशन आगे दी जाएगी पूरी। पेपर 1 की अगर बात की जाए तो इसमें 4 सेक्शन आएंगे। पेपर 1 में 4 सेक्शन आएंगे।
और जो पहला सेक्शन होगा वो जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग का होगा, जिसमें 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 मार्क्स के आएंगे, 25 क्वेश्चन आएंगे 25 मार्क्स के, 25 ही क्वेश्चन आपके न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से आएंगे, उन वो भी 25 मार्क्स के रहेंगे। तो और जो जनरल इंग्लिश के 50 क्वेश्चन आएंगे, जनरल इंग्लिश के आपके 50 क्वेश्चन आएंगे। ये बहुत ही ज़्यादा इजी आएगा आपका, ये बहुत ज़्यादा, मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा आपके लिए MTS, SSC MTS के लिए, इंग्लिश के लिए, वो आप पढ़ लेंगे तो आप आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जितने वीडियोज़ आए आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। सभी एग्जाम जो आने वाले हैं आपके, जो चल रहे हैं, इसके रिलेटेड मैं रोज़ यहाँ पर 3-4 वीडियो अपलोड करता रहता हूँ, जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अब नेक्स्ट सेक्शन, जो सेक्शन हमारा वो जनरल अवेयरनेस का है। इसमें 50 क्वेश्चन आएंगे आपके, तो 50 क्वेश्चन है 50 मार्क्स के। तो इसमें टोटल जो क्वेश्चन है वो 150 क्वेश्चन है, टोटल 150 क्वेश्चन है। टोटल मार्क्स भी कितने हमारे 150 मार्क्स हैं। 150 क्वेश्चन तो 150 मार्क्स पर क्वेश्चन एक मार्क्स का है। अगर नेगेटिव मार्किंग की बात की जाए तो 0.25 जो है नेगेटिव मार्किंग रहेगा, 0.25 मतलब 1/4 जो रहेगा वो नेगेटिव मार्किंग रहेगा। जो हमें टाइम मिलेगा इन डेढ़ सौ क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो टाइम मिलेगा वो 2 घंटे का टाइम है। जो फर्स्ट शिफ्ट, शिफ्ट का एग्जाम है 10 से 12, ये एग्जाम टाइमिंग है, आपको आना है एग्जाम 9 बजे आपको पहुंचना है, 9:30 बजे तक तो पहुंच जाना है एंट्री। 10 बजे से 12 बजे तक आपका एग्जाम चलेगा 2 घंटे का। जो सेकंड शिफ्ट में होगा वो 2 से 4 होगा। तो यहाँ पर 2 शिफ्ट आपके होंगे, एक 10 से 12 तक, दूसरा 2 से 4 तक। ये है नॉर्मल स्टूडेंट्स के लिए। जो दिव्यांग स्टूडेंट्स हैं उन्हें 40 मिनट का टाइम एक्स्ट्रा दिया जाएगा। दिव्यांग स्टूडेंट्स को 40 मिनट का टाइम एक्स्ट्रा दिया जाएगा, 10 बजे से बारह बजकर चालीस मिनट तक फर्स्ट शिफ्ट पर। दूसरा शिफ्ट है दो से दो बजे से लेकर चार बजकर चालीस मिनट तक। तो ये आपका सेकंड शिफ्ट का एग्जाम होगा इसमें। तो 150 क्वेश्चन है और 150 ही मार्क्स है। अगर पेपर 2 की बात की जाए, पेपर 2 में अगर, अगर पेपर 1 से आप शॉर्ट लिस्टेड हो गए हैं तो पेपर 2 में आपसे जो क्वेश्चन वो 50 मार्क्स का एक पेपर होगा सब्जेक्टिव, जिसमें आप एसे और लेटर लिखना पड़ेगा, वो आधे घंटे का आपको टाइम मिलेगा, 45 मिनट टाइम मिलेगा दिव्यांग स्टूडेंट्स के लिए। अगर ये आप पेपर 1 क्वालिफाई कर लेते हैं ये बहुत ईजी होगा। इसमें 1 से 2 दिन में आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं कि ऐसे कैसे लिखते हैं, लेटर्स कैसे लिखते हैं। आप हमारे वीडियोस हम बनाएंगे उसमें देख सकेंगे कि हम आपको बता देंगे कि आपको ये लिखना कैसे है, तो जिससे आप अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। बस इस पे ध्यान दीजिए, ये क्वालिफाई कीजिए, इसके बाद आपका क्वालिफिकेशन यहाँ पर तो किसी का नहीं रुकता, यहाँ पर लगभग हो ही जाता जो तैयारी करता। अगर SSC MTS की syllabus की बात की जाए पेपर वन के लिए, जो इसमें हमने देखा अभी चार पोर्शन है, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज। ये दो पोर्शन हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये पचास नंबर का ये आएगा, पचास नंबर का ये आएगा और पच्चीस का ये आएगा और ये पच्चीस का आएगा। तो इसमें एक सौ पचास क्वेश्चन हमें मिलेंगे, एक सौ बीस का मिनट का टाइम मिलेगा, दो घंटे का टाइम मिलेगा। रीजनिंग की बात की जाए, रीजनिंग syllabus की बात की जाए तो इसके टॉपिक ये हैं जो एग्जाम में पूछे जाएंगे। ये सभी टॉपिक आप हमारे चैनल पर देख पाएंगे, हम अपलोड कर देंगे एक से दो दिन में। इनकी सारी अच्छी अच्छी ट्रिक्स और इन्हें पढ़ना कैसे, आप किस बुक से पढ़ना है आपको हम आज बता ही देंगे। तो इनकी सारी अच्छी अच्छी ट्रिक्स आपको मिल जाएंगी। आप वीडियोस में ट्रिक्स देखिएगा, इनको सॉल्व कैसे करते हैं। जो प्रैक्टिस क्वेश्चन करने की प्रैक्टिस है, वो जो बुक्स में क्वेश्चन होता है वो कीजिए, वो कंसेप्ट अपना लगाइए, ट्रिक्स अपनी लगाइए। जो कंसेप्ट आपने पढ़ा होगा यहाँ चैनल पर, वो कंसेप्ट अपनाइए, आपको आसानी से हो जाएंगे। जो किताबों में सोल्यूशन दिया उसको इग्नोर कीजिए, आप अपने तरीके से कीजिए। यही पढ़ने का तरीका सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए। ट्रिक्स यहाँ से पढ़िए या इंटरनेट से कहीं भी पढ़िए, और आप जो है क्वेश्चन वो बुक से कीजिए, या लास्ट ईयर के जो सॉल्व क्वेश्चन है, लास्ट ईयर के जो क्वेश्चन है वो कीजिए। जो पहला टॉपिक है सिमिलरिटीज एंड डिफरेंस है, ये स्पेस विजुअलाइजेशन है सेकंड वाला। प्रॉब्लम सॉल्विंग से भी क्वेश्चन आएंगे, एनालिसिस से क्वेश्चन आएंगे, जजमेंट से क्वेश्चन आएंगे, डिसीजन मेकिंग से क्वेश्चन आए थे। बहुत इजी इजी क्वेश्चन आएंगे यहाँ से। ये जो रीजनिंग का पोर्शन आता है ना एसएससी में, चाहे सीजीएल हो, चाहे सीएचएसएल हो, चाहे आपका MTS हो, कोई भी पोर्शन है, ये रीजनिंग बहुत ईजी आता है। विजुअल मेमोरी से आएंगे क्वेश्चन, ऑब्जर्वेशन से आएंगे, अनाल रिलेशन कंसेप्ट से आएंगे, फिगर क्लासिफिकेशन से आएंगे, अर्थमेटिकल नंबर सीरीज से आएंगे। ये नंबर सीरीज ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एसएससी एग्जाम में, ये लगभग पाँच तो आ ही जाते हैं, तीन से लेकर आठ के बीच में कुछ भी आ सकते हैं। अभी इससे पहले जो एग्जाम हुए हैं, हो रहे हैं एसएससी सीएचएसएल के, उसका हमने रिव्यू किया हुआ, आप देख सकते हैं कौन कौन से क्वेश्चन उसमें पूछे गए हैं, वो हमने सब एक्सप्लेन किए हैं। हमने देखा है कि लगभग सभी एग्जाम में एवरेज पाँच क्वेश्चन तो आ ही रहे हैं नंबर सीरीज के। तो नॉन वर्बल सीरीज के कुछ क्वेश्चन आएंगे, अर्थमेटिकल कंप्यूटेशन के आएंगे, एनालिटिकल फंक्शन के क्वेश्चन आएंगे। तो ये आपका रीजनिंग का पोर्शन है, ये रीजनिंग का syllabus है आपका, ये पूछा जाएगा। अगर एप्टीट्यूड की बात की जाए तो नंबर सीरीज से कुछ क्वेश्चन आएंगे एप्टीट्यूड में, और कंप्यूटेशनल ऑफ होल नंबर से क्वेश्चन क्वेश्चन आएंगे, डेसिमल और फ्रैक्शन एंड रिलेशन से क्वेश्चन आएंगे between number, fundamental arithmetic operation से क्वेश्चन आएंगे, परसेंटेज से क्वेश्चन आएंगे, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से क्वेश्चन आएंगे। ये बहुत अच्छी अच्छी ट्रिक्स इसमें हमारे वीडियो आप हमारे चैनल पर आपको मिल जाएंगी। ये प्लीज़ उसको आप एक बार देखिएगा, आपको पसंद आएंगी और आप एग्जाम में आप अच्छे स्कोर कर पाएंगे। एवरेज से कुछ क्वेश्चन आएंगे, इंटरेस्ट से कुछ क्वेश्चन आएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस से कुछ क्वेश्चन आएंगे, डिस्काउंट से आएंगे, use of table and graph से आएंगे, मेंसुरेशन से आएंगे, टाइम एंड डिस्टेंस से आएंगे, रेशियो एंड टाइम से आएंगे, टाइम एंड वर्क से आएंगे। ये सब इसका syllabus है एप्टीट्यूड का। और जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस जो है ये सभी एग्जामों में मेन इसका रोल होता है, इसका मेजर रोल होता है। तो ये प्रॉब्लम ना आए इसके लिए हमने इतनी फनी फनी ट्रिक्स आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी, जिससे कि आप सभी मोर देन 80% क्वेश्चन जो है जनरल अवेयरनेस के ये आसानी से याद रख सकते हैं with funny and romantic tricks से। आप एक बार हमारे चैनल को देखिएगा, अभी कुछ वीडियो होंगे वहाँ पे, अब मैं थोड़े दिनों में इसके और वीडियो अपलोड कर दूंगा। जनरल अवेयरनेस के हिस्ट्री के क्वेश्चन आएंगे आपको, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से पूछे जाएंगे, बुक्स एंड ऑथर से पूछे जाएंगे, कल्चर से पूछे जाएंगे, अवार्ड्स एंड ऑनर से पूछे जाएंगे, current affair national international से पूछे जाएंगे, जो करंट इवेंट्स हुए हैं उससे पूछे जाएंगे, जियोग्राफी से पूछे जाएंगे, इंपॉर्टेंट डेज ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसमें क्वेश्चन, तो ये कंफर्म है क्वेश्चन आते ही आते हैं इन लोगों से, इन टॉपिक से। जैसे ये आपका अवार्ड एंड ऑनर्स है, बुक्स है, तो ये तो बहुत इजी क्वेश्चन होते हैं, ये आते ही आते हैं किसी भी कीमत पर। ये स्कोरिंग है, आते सब में है, मगर ये जो क्वेश्चन होते हैं सिलेक्टेड, मतलब ये छोटे छोटे पोर्शन है, इसमें क्वेश्चन आ ही जाते हैं, स्कोरिंग होते हैं। स्पोर्ट्स एंड गेम से क्वेश्चन आएंगे, जनरल पॉलिटिक्स से क्वेश्चन आएंगे, बुक्स एंड ऑथर से क्वेश्चन आएंगे, इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन आएंगे, एब्रीवेशन से क्वेश्चन आएंगे, मतलब एब्रीवेशन में फुल फॉर्म पूछी जाएगी, जैसे रैम की फुल फॉर्म क्या है, एन ए डी ए की फुल फॉर्म क्या है, नाडा की फुल फॉर्म क्या है। साइंस से क्वेश्चन आएंगे, इन्वेंशन एंड डिस्कवर, मतलब ये इसका इन्वेंशन किसने किया, इसका डिस्कवर किसने किया, ये सब आपको आएंगे। इसकी भी आपको ट्रिक्स मिल जाएंगे हमारे चैनल पर कुछ दिन में। जो SSC MTS का जो इंग्लिश का syllabus है, ये इससे डरिएगा नहीं, ये सबसे इजी आएगा। ये जो चारों सेक्शन में सबसे इजी पोर्शन यही होता है। इसमें 50 में से आप 30 से ऊपर 30 प्लस मार्क्स आसानी से कर सकते हैं। मैं इसके लिए एक वीडियो बनाऊंगा बहुत अच्छा सा, केवल वो आप वीडियो देख लीजिएगा, कुछ दिनों में आ जाएगा नेट ये हमारे चैनल पर। 50 से 60 मिनट का वो वीडियो होगा, वो आप वीडियो एक बार देख लीजिएगा, आपको इंग्लिश बहुत ईजी लगना शुरू हो जाएगी, हमारी ये गारंटी है। वोकैबुलरी से क्वेश्चन आएंगे, ग्रामर से आएंगे, इसके लिए सेंटेंस स्ट्रक्चर से आएंगे, सिनोनिम से एंटोनिम से आएंगे, writing, writing ability would be tested, मतलब वो जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा आपका उसमें आएंगे ये। तो ये टोटल syllabus था इनका। अब इन syllabus को तैयार कैसे करना हम आपको बताते हैं। देखिए, सबसे पहले रीजनिंग और एप्टीट्यूड, रीजनिंग और एप्टीट्यूड, रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड, रीजनिंग और एप्टीट्यूड को क्या करेंगे आप, आप वीडियो लेक्चर उसके देखिए, उसमें जो शॉर्ट ट्रिक्स है सभी टॉपिक्स ही वो समझिए, एक कॉपी बनाइए, आपके 10-15 पन्नों में वो समझ समझ के लिख लीजिए, 10-15 पन्नों में आपके रीजनिंग का पूरा जितने भी कंसेप्ट होंगे सब हो जाएंगे, और 10 ही 15 पेज आपके लगेंगे एप्टीट्यूड के। तो ये आपने कंसेप्ट लिख लिया अच्छे से समझ समझ के। अब क्या कीजिए, अब क्वेश्चन जो सॉल्व करना है आपको वो कहीं से भी सॉल्व कीजिए, या बुक आप रेफर करना चाहते हैं, बुक में आपको टाइम आपका सेव होगा, बुक्स आप उठाइए, क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, और जो भी शॉर्ट ट्रिक्स है उसका इस्तेमाल कीजिए, सोल्यूशन बुक का मत देखिए। आप ऐसे ऐसे करते रहिए, आप ऑटोमेटिक आपको मालूम भी नहीं चलेगा, आपको पता भी नहीं लगेगा कि आपका जो है कंसेप्ट इतने अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। कोई भी क्वेश्चन देखेंगे आप अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे, ये हमारी गारंटी है, अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। यही तो कमी होती है जो स्टूडेंट्स अपने दिमाग में रखते हैं कि नहीं हो पा रहा, नहीं हो पा रहा। बस आप एक बार करते तो जाइए, अब विश्वास कीजिए किसी का, आप करते तो जाइए, ये करते जाएंगे करते जाएंगे ऑटोमेटिक ही बहुत अच्छा होता जाएगा। तो ऑटोमेटिक आपको समझ में आता जाएगा, हाँ ये तो ईजी है, मैं झूठे डर रहा था इसमें। अब मैं कुछ बुक्स पढ़ दे, बता दे रहा हूँ जो आप रेफर आप कर सकते हैं। रीजनिंग एप्टीट्यूड आप जो है ये आप देखेंगे, उसकी शॉर्ट ट्रिक्स देखेंगे नेट से। और जब आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हो तो आर एस अग्रवाल में बहुत सारे क्वेश्चन है रीजनिंग के लिए, आर एस अग्रवाल ये आप देख लीजिए। और एप्टीट्यूड की बात की जाए, ये बहुत अच्छी बुक है एक, how to prepare for quantitative aptitude book का नाम है, अरुण शर्मा इसके ऑथर हैं, अरुण शर्मा। तो ये बुक आप देख लीजिए एप्टीट्यूड के लिए, ये इनफ है। और जीएस की बात की जाए, अरिहंत की जो मनोहर पांडे है वही लीजिए, बस इनफ है। तो सबसे अच्छी लूसेंट की, मगर लूसेंट उसका लिखने का तरीका ऐसा है कि वो पढ़ने में बोरिंग हो जाता है। तो आप मनोहर पांडे की ये पढ़िए, तो ये अच्छे से, बहुत ज़्यादा अच्छे से आपको ये सिस्टमेटिक लिखा हुआ सब कुछ आराम से होता जाएगा। और आप हमारी ट्रिक्स देखते रहिए, ट्रिक्स एक बार समझ लीजिए, उसके बाद इसको पढ़ते रहिए, ट्रिक्स को समझ लीजिए, ट्रिक्स याद करने के लिए देख लीजिए, मगर उसके बाद इसको भी पढ़ लेंगे, आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। और जो इंग्लिश के लिए है ये प्लिंथ टू पैरामाउंट, ये नीतू सिंह, नीतू सिंह ये फॉर इंग्लिश के लिए बहुत अच्छी बुक है, ये आप रेफ़र कीजिए। ये इसके लिए अगर ये रेफ़र करते हैं तो सभी एग्ज़ामों में, जितने भी एग्ज़ाम है सब में इंग्लिश का पोर्शन आपका अच्छा होता जाएगा। तो ये था हमारा MTS के बारे में, multi tasking staff एसएससी के बारे में ये इंफॉर्मेशन, कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको हमने बताई। आप, आप हमारे चैनल पर जा सकते हैं, उस पर जितने वीडियोज़ हैं आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे, जितने भी ट्रिक्स हैं और जितने भी आपके कंसेप्ट्स हैं वो उसमें देख सकते हैं हमारे चैनल पर। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों का शेयर कीजिए, और प्लीज़ कमेंट भी करके हमें बताइए आपको वीडियो हमारा कैसा लगा।
आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये रेड वाला निशान जिस पे सब्सक्राइब लिखा रेड बटन पर क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि जितने भी वीडियोज़ आएंगे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। हमारे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।